वेल्कम बैक को मैं चैनल मैं हुशालू और मेरे चैनल आजी फामली व्लोग कर आप सब्सक्राइब आज है पित्री अमा मश्य आज की दिन घर्टी से हमारे पित्र बेव के विदा हो जाते है उनके लिए खाना पनेगा तो भी मैंने खीर रख दिया क्योंकि आज के दिन खीर जरूर बनती है बनने के लिए और इधर सब्सक्राइब ने के लिए तो बने रही है व्लोग में और तक कैसे कुझा करते हैं माश्य में और कैसे कित्रों का पाना निकालते हैं व्लोग अच्छे लगे तो इसको लाइप शेयर कमेंट भी कर देना और जो कोई चैनल पर न्य यह देखी जी आपे बनने लग रहा है खाना जो कि श्राद का निकलेगा आज सोला जंगे खाना निकलेगा तो रोटी बनती है चार रोटी के सोला टुकड़े होते हैं सोला पूरी बनती है जो भी सोला दिन के कनागत होते है तो उनका सोला ही मतलब पूरिया निकल कर उन पर खीर और सबजी रखी जाती है आगे लोग में दिखाएंगे आपको कैसे करते हैं तो जी खीर हमारी बन गई है उसमें मैंने नारियल जो कद्दुबस करके रखा हो तो नारियल को बहुता वो डाल दिया है और यहां पर हम सब्जी चोखने की करते हैं तैयारी हिंग और जीरे में सब्जी बनेगी क्योंकि शराद के लिए खाना है पूजा रहमन शराद वगरा जो देवताव पित्रों के लिए भगवान के लिए जो भी हम खाना बनाते है उसमें लसन के आज का बिलकुल मतलब इस्तमाल नहीं होता है तो टमाटर देखे मैंने इसमें डाल दिये है अभी हम आलू डाल देए तो मोस्टली क्या है कि भंडारे वाली सब्जी ही बनती है अधिकतर क्योंकि लसन प्याज के बगार जहींग और जीरे में यह वाली सब्जी बहुँ ज़्यादा इस्तमाल नहीं करते हैं तो यहाँ पर मैंने सारा मसाला डालती है घो सारे डालती है और नमक भी लेकिन यूज तो होते ही है देखिए सुद तो नहीं होंगे बिल्कुल तो पतल से सुद कुछ नहीं है तो फिर हम इस तरीगे से पतल पर निकालते हैं तो ये सोला टुकडे हैं जो की कवो को जाएंगे ये सोला पूरी है जिन पर खीर और सबजी लगा रहे हैं मतलब और जो पित्रों का और देवताओं का खाना जो कि आज हमारे पित्र इसको ग्रहन करकर धर्थी लोग से विदाई ले लेंगे तो जी देखें इस तरीके से निकालते हैं और पत्तल से सुध कोई भी वरतनी है मेरा मानना तो यह है और इस तरीके से इन पर हम पानी फेर देंगे और अब यह खाना ऊपर रख जाएंगे और कुछ गाएं को देखाएंगे तो इस तरीके से हमारे आपर आमावश्य की पूजा होती है अभी हम शाम का टाइम हैं तो यह हमने टिकडी और बत्तक बनाए थे मिट्टी से तो आज आज ही के दिन हमारे घर में सांजी भी लगती है तो सांजी लगाने की हो रही है अब दे तैयारी तो इन्हें हमने सुखा लिया था दूप में अब इनमें हम खड़िया बरेंगे वाइट कलर की दो आती है तो इन पर सब पर वाइट कलर करतेंगे फिर इन पर वैसा कलर करे तो मट्टी से फिर वह अच्छा नहीं आएगा तो अभी इन पर हम वाइट कलर कर देंगे ये टिकडी है बत्तक है इन में कुछ युवान ने बनाई कुछ परी ने वो भी साथ में लगे हुए थे ये मैंने बनाई ये मैंने वो मेरे साथ लगे रहते हैं हटते नहीं दोनों क इन थहा इनकी हेसे सांप जैकडी म Mormon मतलब भी रूपनी सांपे में घर नुके नों दन हमगें आयमन करते हैं ना शुबह शाम पर और तो उस पर शिलगाने के लिए सामगरी हम बना कर एक डबबे मेरा कलते है खर में तो उसमें भी त्रसारे मेरे साथ में लग रहे हुए थे में बड़ी आफ़त उतार हुई यह है कि चलो ममा जल्दी काम हुआनी आपका और करेंगे अभी सूप तो जाने दे हाँ करेंगे सूप गई चलो जल्दी तो इसने हाँ जो मुझे काम करना भी भारी कर दिया इस सुबह से क्योंकि तो बच्चों की जुटी है और फिर इसको ना इन कामों में भूजादा सूप भी है तो लगी रहती है अगर मैं कोई चीज लाओंगी तो मुझे बोलेगी आपने मेरे लिए तो लीनी है ऐसी चीज तो इसको मतलब मेरे से भूजादा अटैच है ये तो हमने देखो इन पे वाइट कलर कर दिया ये धूप में सुखा दी है भूजली से सूप भी गई अब इसमें कर रहे है कलर और ये लगी है मेरे साथ कि तुम ही करोगी मुझे नहीं करने देरी मैंने का मैं बस इस पे कर फिर तू कर लेना मैं कोटन से कर लूँगी या फिर शोप पे से दूसरा बुरूस दूसरा बुरूस में इस लेनी मंगवारी फिर वासे पड़ा पड़ा फिर है ये बच्चे तो यूज में करते नहीं अभी तो इनका स्केच चल रहा है इनके वोटर कलर तो भी इस्तमाल म हैं तो फिर मैं कोटन ले लूँ कोटन से कर दूँगी और जल्दी से हो जाएगा सारे के सारा तो से भी नहीं होईगा और सारे तीनों के तीनों खेल रहे हैं और उससे पहले खाए थे हमने मतलब समोसे लेके आए थे सुबसे काम में लगे उते फिर सोचा कल से फास्ट बच्चों को तो चाहिए मोका बलकी बोल रे थे कि मम मैं हम मॉमोस लेका है मिनका नहीं मॉमोस तो नुकसान देगी समोस तो फिल भी चलो जदा हो रहा है और बताँ ना ये फराई मिंगाते स्टीम काते हो मुझे बिल्कुल पी अच्छी नहीं लगती तो फिर सबने खाए समोसे और अभी यां और आए कलर टिकडी में बत्तक में तो बत्तक की में आइस बना रही थी मेरे कहले ती इसकर चोच तो ही ना अग्युवान ने तोड़ दी तो इनके साथ में मतलब काम का भी पता नहीं चलता बच्चों के और ये भी मस्ती करते रहते हैं हम भी लगे रहे हैं इनके साथ हैं तो ये देखे सारों पर कलर कर दिया है टिकडी पर बत्तक पर रंग बिरंग बना दिया है और अंच भी लगा हुआ है आरू भी लगी हुई है ये देखी है युवान भी सारे के सारे में साथ हुई लगे पड़े हैं तो इनने भी ना करूँ से नौन envoyee करने तो पहले तो ना जब हम चोटे थे हम धी इस सीव हम पूरर कैनी पूरते ही और आपने फी solids नियुक्रति भाउने नियुक्त का विश्ण सब्सक्राब्रें करने मिलती है नई अच्छ मिलती है तो hours Portal स hm हो गया हमारे कलर वलर भी फूब लगा लेते हैं जी सांग जी बना है हमारे हाप पर जे व्लोग आई नगस दो लाक्षिय कोमेंट भी करते हैं हमारे बिलोग देखने के लिए तैंक्यू शुक्रिया मिलते रहे खोर फिलोग में बाइभाई